आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन घंटी को दबा दीजिए ताकि आपको नए से नए वीडियो देखने को मिल सकें। हमारे हिंदुस्तान में देवी देवताओं का पूजन बहुत अधिक किया जाता है। हमारे यहाँ भगवान का बहुत अधिक महत्व है। हम लोग भगवान की नित्य ही पूजा करते हैं। माता की पूजा तो जिसमें बहुत ही करते हैं। इसी तरह से एक माता का नाम शीतला माता है। शीतला माता की पूजा फागुन में अष्टमी को होती है। जब हमारे यहाँ फाग जल जाती है, उसके बाद जो अष्टमी आती है, उस दिन हम लोग शीतला माता का पूजन करते हैं। शीतला माता की पूजा या तो मंदिर में की जाती है या नीम के वृक्ष के नीचे की जाती है। ज़्यादातर मंदिरों में जाकर ही शीतला माता का पूजन किया जाता है। माता के पूजन के लिए हमें रोरी, चंदन, अक्षत, चावल, कलावा, पुष्प, धूप, दीप सब कुछ करना चाहिए। जिस तरह से हम और देवी माता की पूजा करते हैं, उसी तरह से हमें शीतला माता की भी पूजा करनी पड़ती है। पर यह पूजा जो होती है वो सप्तमी के दिन हम लोग अपने घर को साफ़ स्वच्छ करते हैं और शाम को बढ़िया स्नान ध्यान करते हैं, अपने किचन को बढ़िया साफ़ कर लेते हैं और उसके बाद माँ को प्रसाद बनाते हैं। माँ के प्रसाद में हमें दही चावल, बासे चावल और दही का भोग लगाना चाहिए। उनके लिए आसें भी बनाई जाती हैं। सात आसें माँ को बनाई जाती हैं, सात अपनी ही गोदी में रखी जाती हैं। आसों का मतलब है कि माँ हमारी आशाएँ पूरी करो। हम मीठे पुए बनाकर उसको गोंठ लेते हैं और जो सात बनाते हैं उनको ही हम गोंठे हुई पुओं को ही आसें बोलते हैं। और माँ के लिए तरह तरह के व्यंजन भी बना लेते हैं। खीर बना लेते हैं और हलवा बना लेते हैं, पूड़ी बना लेते हैं और नारियल का विशेष महत्व होता है। माँ को नारियल चढ़ाया जाता है। इस तरह हम पूरा भोजन सप्तमी के दिन बना लेते हैं। होली जलने के बाद जो सप्तमी आती है उस दिन शाम को रात्रि में हम सारा भोजन बना लेते हैं, पर उस भोजन को हम तब तक नहीं खाते हैं जबकि हम माता शीतला अष्टमी की अष्टमी के दिन मंदिर में जाकर पूजन नहीं कराते हैं। पूजन करने के बाद ही हम लोग उस भोजन को दूसरे दिन खाते हैं। उस दिन हम लोगों के यहाँ चूल्हा नहीं जलाया जाता है, कहीं भी धुआँ नहीं होता है, ना हम लोग चूल्हा जलाते हैं, ना ताज़ा खाना बनाते हैं। जो हमने रात में बासा खाना माँ के लिए बनाया है उसको ही खाते हैं। जैसा कि नाम है शीतला माता। माता हमारी इतनी अच्छी है कि सभी मनोकामनाएं पूर्ण करती हैं। कहानी सुनने मात्र से ही हमारी सभी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं।
इसी संदर्भ में मैं आपको एक पारंपरिक कथा सुना रही हूँ। कथा तो बहुत ही प्राचीन है, जो बहुत अधिक प्रचलित है। एक राज्य था, एक गाँव था, उसमें बहुत सारे ग्वाले रहते थे। तो बरसात का मौसम आया तो सभी ग्वाले ठंडों में अपने गायों को लेकर जो है गर्मियों में गायों को लेकर गाँव पहाड़ों में चराने के लिए चले जाते हैं। तो कई ग्वाल अपनी गायों को लेकर और एक गाँव में पहाड़ी के ऊपर जाकर चराने के लिए अब गायों को ले गए। वहाँ गायों को चरा रहे थे, तभी उन्हें एक मंदिर दिखाई दिया। तो वो खंडहर टाइप का मंदिर था। तो ग्वालों ने कहा, अरे वाह, ये तो देवी माँ का मंदिर है। उन्होंने उस मंदिर को अच्छा साफ स्वच्छ किया, बढ़िया उसकी सफाई की, लिपाई पुताई की और मंदिर को स्वच्छ कर लिया। और देवी माँ को रोज़ गायों का स्नान कराते, गायों से ही उनका अभिषेक करते और गायों का ही दूध का उनको भोग लगाते और वहीं अपने पास में झोपड़े बनाकर रहने लगे। तो सारे ही ग्वाल वाल थे, सब वहाँ रहते रहे। तो आठ एक महीने बरसात और ठंड ठंड और गर्मियों में वो गाँव में रहे, माँ की सेवा करते रहे। अब आने लगी बरसात तो सब लोग अपने अपने गाँव के लिए चल दिए पहाड़ी छोड़कर। तो ग्वाले आपस में रोने लगे और कहने लगे कि हमने आठ महीने माँ की सेवा करी और इनको खूब भोग प्रसाद चढ़ाया और सोमवार को हम लोग गुड़ और नारियल का भोग लगाते थे माँ को, तो भोग लगाते थे और जो भी अतिथि लोग आते थे उनको वो भोग बांटते थे। तो वो बहुत प्रसिद्ध मंदिर हो गया था और वहाँ बहुत चढ़ावा अढ़ावा भी आने लगा था। बहुत दूर दूर से लोग बाग अपनी मान्यताएँ लेके आते थे और उनकी सारी मान्यताएँ पूरी हो जाती थी। तो ग्वाल आपस में रोने लगे कि अब हम लोग चले जाएंगे तो माँ को सोमवार को कौन नारियल चढ़ाएगा, कौन गुड़ का भोग लगाएगा, कौन प्रसादी बांटेगा, कौन यहाँ आने वालों की सेवा करेगा। सारे ग्वाल आपस में एक दूसरे से मिलकर रोने लगे और रोते रोते ही सबरे ग्वाल सो गए कि अब तो बरसात आ गई है तो हम लोग जंगल में रह नहीं सकते हैं और हमें तो ये पहाड़ी छोड़कर जाना ही पड़ेगा, अब हम अपनी अपनी गायों को लेकर चले जाएंगे। सो गए। तभी माँ ने भक्तों को दर्शन दिया और कहा कि भैया रो नहीं, हम आपके संग चलेंगे। तो उन्होंने पूछा कि आप लोग हमें ले चलोगे क्या? उन्होंने कहा हाँ माँ, हम आपको ले चलेंगे। तो उनने कहा कि माँ हम आपको कैसे ले चलेंगे? तो माँ ने कहा कि आप लोग डोला बना लो, अच्छा लाल रंग का एक डोला बना लो और उसमें मुझे बिठा लो और जो है उसमें मुझे बिठा कर अपने गांव ले चलो। तो उन्होंने कहा ठीक है। तो उन लोगों ने डोला बना लिए। अब वो छः सात गांव के लोग वहाँ ग्वाल वाल थे। तो उन्होंने कहा माँ हमारे गांव चलो, उन्होंने कहा हमारे गांव चलो, उन्होंने कहा हमारे गांव चलो। तो उन्होंने कहा ठीक है, हम सबके गांव चलेंगे। और माँ सबके गांव में एक एक दो दो दिन रुकने लगी और ग्वालों ने अपने अपने नगर में माँ के लिए अपने अपने गांव में माँ का मंदिर बनवा लिया।
माँ दूसरे गाँव में जाने लगी। अब सातवें गाँव में पहुँची माँ, तब तक जो है उस दिन अष्टमी आ चुकी, सप्तमी आ चुकी थी तो माँ एक जगह रुक गई तो ग्वाल बाल भी रुक गए। अब अष्टमी के दिन माँ ने कहा कि हमारा यहीं विधि विधान से पूजन करो और हमें जो है यहीं स्थापित कर दो। जो कि सप्तमी को बासा खाना बनाकर सुबह हमें भोग लगाएगा और उस दिन खाना नहीं बनाएगा, उसके जो है घर में सुख शांति रहेगी, सारे जीवन में शीतलता रहेगी। इस तरह ग्वाल वालों ने अपनी माँ को जो है वहाँ पर मंदिर बनवा दिया और वहाँ मान्यता आ गई, क्योंकि माँ की वहाँ पर शीतला अष्टमी के दिन पूजा हुई थी और पूजन करके के लिए ग्वालों के पास कुछ भी नहीं था, क्योंकि ग्वाल बाल वहाँ पहुँचे थे और उनके पास खाना वाना बनाने का कोई साधन नहीं था। इसलिए ग्वाल वालों ने जो उनका शाम का भात, दही और पूड़ी, रोटी जो भी बचा हुआ था उसी से माँ का भोग लगाया था। इसीलिए उस दिन से माँ को जो है बासी खाने का ही भोग लगाया जाता है। यही प्राचीन मान्यताएँ हैं, कहानियाँ हैं। इसलिए हमें शीतला माता की पूजा करने के लिए सप्तमी को रात्रि में पूरा भोजन बनाना चाहिए और विधि विधान से दूसरे दिन मंदिर में जाकर शीतला माता की पूजा करना चाहिए। बोलो शीतला माता की जय। धन्यवाद।